दोस्तों फाइनली जिस चीज़ का आपको इंतजार था वो घड़ी खत्म हो चुकी है। आप सभी बोल रहे थे सर 2020 का पेपर लेकर आइए जो पिछले साल बोर्ड परीक्षा में पूछा गया था, तो आपके इंतजार की घड़ी खत्म हुई। आज SHUBHAM CLASSES पर आपको क्लास टेन ट्वेल्व हिंदी का पेपर बताया जाएगा कि 2020 का बोर्ड परीक्षा का कौन सा पेपर, आपको कौन कौन से पेपर इस क्वेश्चन में पूछे गए थे, साथ में आपको सभी विषयों का पेपर कैसे मिलेगा विद सॉल्यूशन। तो आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप क्लास टेन ट्वेल्व के स्टूडेंट हो तो इस वीडियो को शुरू से अंत जरूर देखना। हम लोग जानेंगे एकदम डिटेल में कौन कौन से साहित्यिक परिचय आए थे, कौन कौन से अलंकार आए थे, कौन कौन से जीवन परिचय आए थे। तो आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप क्लास टेन ट्वेल्व के स्टूडेंट हो तो इस वीडियो में बने रहना। सबसे पहले शुरू करते हैं। आपको यहाँ पर मैंने जो कोड लिया है वह है 2020 का 302 जेड के, ये कोड संख्या है। और इसमें सबसे पहले जो आपका पेपर है उसमें लिखा है समय तीन घंटे पंद्रह मिनट और पूर्णांक सौ अंक, यानी आपका हिंदी और मैथ्स का पेपर सौ अंक का होता है, साथ में इंग्लिश का, वहीं फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी का आपका सत्तर मार्क्स का होता है, जो तीस मार्क्स का प्रैक्टिकल है, ठीक है। यहाँ पर एक नोट कर कर लिखा है प्रारंभ के पंद्रह मिनट परीक्षार्थी को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित है। और आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप भी बोर्ड एग्जाम में शामिल हो गए तो आप सबसे पहले पेपर प्रश्न पत्र पंद्रह मिनट पढ़ो, उसमें देखो क्या क्या चीजें आपको आ रही हैं, उनको टिक करो और कोशिश करो सबसे पहले उनको लिखने की, ताकि एग्जामिनर आपका इंप्रेस हो कि आपने शुरुआती जो क्वेश्चन लिखे वो एकदम सटीक और सही लिखे हैं, ठीक है। वहीं पर कुछ आपको निर्देश दिए हैं। संपूर्ण प्रश्न पत्र दो भागों में बटा हुआ है, खंड क तथा खंड ख में विभाजित है और सभी प्रश्न अनिवार्य है, यानी आपको कोई ऐसा प्रश्न नहीं है जिसमें आपको छोड़ना है, ठीक है। सबसे पहले खंड क रहता है, खंड क में आपके टोटल दस क्वेश्चन आएंगे, पांच रहेगा गद्य से, अब पांच रहेगा पद्य से, ठीक है। ये इस साल का भी पेपर पैटर्न है। सबसे पहला क्वेश्चन आपके खंड क में है, क्या भूलूं क्या याद करूं आत्मकथा है। आपको चार ऑप्शन दिए, सुमित्रानंद पंत की, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की, हरिवंश राय बच्चन की और अज्ञेय की, ठीक है। इसका कमेंट बॉक्स में जल्दी से आंसर दे दो कि खंड का, का पहला क्वेश्चन कौन सा है। सेकंड क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, ध्रुव स्वामिनी नाटक के लेखक है। यहाँ पर भी चार ऑप्शन है, राजकुमार वर्मा, जयशंकर प्रसाद, बालकृष्ण भट्ट, महावीर प्रसाद द्विवेदी। ये सारे क्वेश्चन मैं आपको करा चुका हूँ ऑलरेडी। जितने स्टूडेंट रेगुलर वीडियो देख रहे हैं वो सभी कमेंट करते चलो, क्योंकि ये आज का दिन है कि आप मुझे बताओ कि आप सबको कितने क्वेश्चन का जवाब आ रहा है, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन जो आया था इस साल, अशोक के फूल निबंध के लेखक है। इसका भी चार ऑप्शन है, रामचंद्र शुक्ल, हजारी प्रसाद द्विवेदी, विद्या निवास मिश्र, राम विलास शर्मा जी, ठीक है। आप ये सभी क्वेश्चन का आंसर देते चलो और जो स्टूडेंट का सभी क्वेश्चन का आंसर सही रहेगा उसमें से एक स्टूडेंट को मैं टॉप हंड्रेड बैच में जोड़ूंगा, क्योंकि ऑलरेडी मैंने तीन स्टूडेंट को जोड़ चुका हूं, इससे पहले मैंने जितने क्वेश्चन पूछे थे, ठीक है। यहीं पर पांचवा क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, चौथा, प्रेमचंद की कहानी का नाम है। आपको बताना है प्रेमचंद की कहानी का नाम है कफन, गुंडा, रोज, चीफ चीफ बीफ की दावत, ठीक है। माफ करना सही से दिख नहीं रहा है क्योंकि मैंने बहुत मुश्किल से पेपर आपके लिए अरेंज किया है, तो इसलिए पीडीएफ उतना सही से उस बच्चे ने क्लिक कर नहीं दिया था, इसलिए जैसा भी है आप क्वेश्चन समझो कि प्रेमचंद की कहानी का नाम यहाँ पर पूछा गया, ठीक है। और चार ऑप्शन आपको दिया गया, आप कमेंट बताओ क्योंकि सही जो ऑप्शन है उसका सही से दिख रहा है, ठीक है।
वहीं पर पांचवा क्वेश्चन है, विद्या निवास मिश्र निबंध कारक है, ललित निबंध के, विचारात्मक निबंध के, मनोवैज्ञानिक निबंध के या भावनात्मक निबंध के, ठीक है। फिर यहीं पर नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, पृथ्वीराज रासो का रचना काल है, वीरगाथा काल, भक्ति काल, रीति काल या आधुनिक काल, ठीक है। वहीं पर ज्ञानाश्री शाखा के प्रमुख कवि हैं तुलसीदास, सूरदास, कबीरदास, जायसी जी, ठीक है। जितने क्वेश्चन हैं इन सभी का आंसर देते चलो, क्योंकि जो बच्चे जुड़े हैं उन्हें पता है कि मैं इन सभी क्वेश्चन का जवाब दे चुका हूं, ठीक है। कामायनी के प्रथम सर का नाम है चिंता, आशा, श्रद्धा या ईड़ा, ठीक है। ये चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं कि कामायनी के प्रथम सर का नाम है, ठीक है। वहीं पर पांचवा क्वेश्चन, चौथा क्वेश्चन है जो पद्य से पूछा गया, सुमित्रा नंदन पंत कुमार कवि है, ठीक है, प्रकृति के, श्रृंगार के, ज्ञान के, भक्ति के। वहीं पर पांचवा क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, राम की शक्ति पूजा कविता के रचयिता है जयशंकर प्रसाद, मैथिली शरण गुप्त, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, अज्ञेय जी, ठीक है। यह दस क्वेश्चन आपके जो थे गद्य पद्य से पूछे गए थे और इन दसों क्वेश्चन का जवाब आप सभी कमेंट बॉक्स में बताओ। वहीं पर नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपसे आएगा, दिए गए गद्यांशों पर आधारित निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर के लिए दो नंबर के पांच क्वेश्चन रहेंगे, टोटल दस मार्क्स के। फिर बात करते हैं निम्नलिखित में से किसी एक लेखक का साहित्यिक परिचय देते हुए उनकी प्रमुख रचनाओं का उल्लेख कीजिए, ठीक है। किसी एक लेखक का आएगा और फिर आपके लिए एक आएगा किसी एक कवि का, ठीक है। तीन प्लस दो पांच नंबर का आएगा, तीन ऑप्शन आपको देगा, प्रोजी सुंदर रेड्डी, डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी, वासुदेव शरण अग्रवाल, इन तीनों में से कोई एक आपको करना है, ठीक है। और आपको डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दिया हूँ, 2021 बोर्ड परीक्षा के लिए यूपी बोर्ड ने जारी किया है, पांच राइटर का लेखक का आपको तैयार करना है, वो कौन कौन सा डिस्क्रिप्शन में हिंदी के प्लेलिस्ट में जाकर आप देख लेना। वहीं पर दूसरा जो पिछले साल पूछा गया था, निम्नलिखित में से किसी एक कवि का, अभी लेखक का है आप कवि का लिखना रहेगा, साहित्यिक परिचय देते हुए उनके प्रमुख कृतियों पर प्रकाश डालिए, जो अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध जी का, मैथिली शरण गुप्त और जयशंकर प्रसाद, इन तीनों में से कोई आप एक कर सकते हो, ठीक है। फिर आपको जो कहानी से क्वेश्चन आएगा वह रहेगा, इसमें जो पिछले साल आया था, बहादुर अथवा लाठी कहानी के उद्देश्य पर प्रकाश डालिए, ठीक है। वहीं पंचलाइट अथवा ध्रुव तारा कहानी का, ध्रुव यात्रा है, तारा यहाँ पर मिस्टेक से हो गया, ध्रुव यात्रा कहानी का सारांश अपने शब्दों में लिखे, ठीक है। यहाँ पर आपको देखो चारों कहानी में अथवा मिला है, बहादुर अथवा लाठी लिखिए या फिर अथवा पंचलाइट अथवा ध्रुव यात्रा, ठीक है। इन चारों में से कोई एक कहानी को आपको सही से तैयार करना है इस बार भी बोर्ड एग्जाम के लिए, ठीक है। फिर वहीं पर आपसे पूछा जाएगा, यहाँ पर देखो एक सेकेंड, हाँ इधर निम्नलिखित में से किन्हीं दो वाक्यों को शुद्ध करके लिखिए। आपको चार दिया है जिसमें से किसी दो को शुद्ध करके लिखना है। फिर यहाँ पर देखो छह नंबर तो आपको बिल्कुल मुफ्त में मिल जाएगा इस साल भी, ठीक है, क्योंकि ये क्वेश्चन रिपीटेड रहता है। श्रृंगार रस अथवा वीर रस की स्थायी भाव लिखकर उसकी परिभाषा अथवा उदाहरण लिखे, यानी जितने भी रस है उनका आप क्या करो, स्थायी भाव और उनकी परिभाषा साथ में एक दो उदाहरण आप तैयार कर लो, ये दो नंबर आपके कंफर्म हो जाएंगे। फिर आप एक काम करो, जितने भी अलंकार हैं, ठीक है, उनको आप उदाहरण सहित तैयार कर लो, ठीक है। उत्प्रेक्षा अलंकार अथवा यमक अलंकार पिछले साल आया था दो नंबर का, वहीं पर आप छंद के भी लक्षण और उदाहरण तैयार कर लो, दोहा अथवा दोहा छंद अथवा कुंडलिया छंद का लक्षण और उदाहरण लिखने के लिए पिछले साल आया था दो नंबर का, ठीक है। वहीं पर फिर आपके लिए एक एप्लीकेशन आया था कि अपने क्षेत्र में प्रदूषण से उत्पन्न स्थिति का वर्णन करते हुए किसी दैनिक पत्र के संपादक को एक पत्र लिखिए अथवा में किसी विद्यालय के प्रबंधक को प्रवक्ता पद पर अपनी नियुक्ति हेतु आवेदन पत्र लिखे, ठीक है। ये दोनों पत्र में से एक का जो छह मार्क्स का था। फिर वहीं पर कक्षा दस के लिए आपको एक और आया था, निम्नलिखित शब्दों में से किसी एक शब्द के दो अर्थ लिखिए, यानी आपको पर्यायवाची बताना है, तो इसका कमेंट बॉक्स में जल्दी बता दो। किसी एक का सिर्फ लिखना है, तीन दिया रहेगा, किसी एक का लिखना है। फिर वाक्यांशों के लिए एक शब्द जिसे कहा न जा सके, अनुपम, कथनीय, अकथनीय, अद्वितीय, जो कभी जन्म नहीं ले, आजन्म, अजन्मा, अमर, अनुपुत्र, ये आपको बताना है कमेंट बॉक्स में, ठीक है। फिर आपसे मुहावरे और लोकोक्तियां ग्रामर में पूछ लेगा, जिसमें से आपको किसी एक का ही करना है, ठीक है। तो इसमें उल्टी गंगा बहाना, पानी पानी होना, मक्खन लगाना, कलई खुलना, ये चारों में से किसी एक का करना था। फिर आपसे पूछेगा संधि विच्छेद, जो पिछले साल आया था, सचित का संधि विच्छेद, इत्यादि का संधि विच्छेद, तो ये सारे आपको तैयार करने हैं, ठीक है। प्रेजते का संधि विच्छेद। फिर आपसे खंडकाव्य पे क्वेश्चन पूछेगा, क्वेश्चन नंबर सेवन जो पूछेगा, स्वपठित खंडकाव्य के आधार पर किसी एक खंड के प्रश्न का उत्तर देना, ठीक है। मुक्ति युग खंडकाव्य के आधार पर गांधी जी का चरित्र चित्रण कीजिए, ठीक है। वहीं आपका मुक्ति खंडकाव्य के कथानक का संक्षिप्त वर्णन करने के लिए पूछ सकता है, यानी जो आपके जिले में जो खंडकाव्य है उसको सिर्फ आपको तैयार करना, उसका सबसे पहले क्या काम कर लेना, इस साल भी जो भी आप खंडकाव्य तैयार करो जो आपके जिले में, सबसे पहले उस पार्ट का जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट कैरेक्टर प्ले करता है उसका चरित्र चित्र तैयार कर लो, ठीक है। जैसे त्यागपति का हर्षवर्धन और आपका ये मुक्ति युग का गांधी जी का, और फिर उसका एक काम तैयार कर लो। जैसे त्यागपति में तो आपको कई सर्ग है, पंचम सर्ग, चतुर्थ सर्ग, तृतीय सर्ग, तो उसको अपने शब्दों में लिखने के लिए आ सकता है, या फिर आप कहानी को जो खंडकाव रहेगा उसका कथा वस्तु को संक्षेप में लिखने के लिए आप जरूर तैयार कर लो, क्योंकि ये एक क्वेश्चन हर साल पूछा जाता है, ठीक है। फिर वहीं पर एक क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पर है, हिंदी का प्रथम महाकाव्य माना जाता है रामचरितमानस, पद्मावत, पृथ्वीराज रासो, रामचंद्रिका, ठीक है। और छायावाद की विशेषता, ये चार ऑप्शन है। और रामधारी सिंह दिनकर की रचना है पृथ्वीपुत्र परशुराम की प्रतीक्षा, ऐसा कोई घर आपने देखा है, स्वर्ण किरण, ठीक है। ये सारे क्वेश्चन आप कमेंट बॉक्स में बताओ। अब अगर इस वीडियो पर देखो आपके हाथ में, अगर आप इस वीडियो पर एक हज़ार लाइक आज पहुंचाते हो तो मैं SHUBHAM CLASSES ऐप पर आपको सभी सब्जेक्ट का ये पीडीएफ मैं अपडेट कर दूंगा। और आपको सबसे पहले क्या करना है, ये भी पीडीएफ आपको इसी ऐप पे मिलेगा। सबसे पहले आपको SHUBHAM CLASSES ऐप डाउनलोड करना है। देखो इस ऐप से ऑलरेडी पचास हज़ार स्टूडेंट पढ़ रहे हैं, ठीक है, यहाँ पर देख सकते हो। और कोई ऐसा एप्लीकेशन हिंदी मीडियम का नहीं है जो पचास हज़ार स्टूडेंट डाउनलोड किए हैं, तो जरूर कुछ बात है तभी इतने स्टूडेंट यहाँ से पढ़ाई कर रहे हैं। तो आप भी प्ले स्टोर पर लिखो SHUBHAM CLASSES, इस ऐप को डाउनलोड करो, यहाँ से पाँच स्टार रेट करो और फिर यहाँ से पढ़ाई स्टार्ट करो।